Bihar Chunav के लिए तारीखों का ऐलान हो चुका है। इस वक्त हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री Ashok Choudhary हैं। सर, ये बताइए, तैयार हैं आप? तैयार है एनडीए?
बिल्कुल बिल्कुल एनडीए पूरी तरह से तैयार है और एक्सपेक्टेड अनाउंसमेंट है इलेक्शन कमीशन का। 24 के बाद हम लोग कभी भी एक्सपेक्ट कर रहे थे इलेक्शन कमीशन का कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो जाएगा, इलेक्शन अनाउंस हो जाएगा और दो या तीन चरण में चुनाव होंगे। ये तो एक्सपेक्टेड था। कोरोना काल है तो नेचुरली न्यू नॉर्मल के हिसाब से चुनाव होंगे। बूथ की संख्या बढ़ेगी, बूथों पर लोगों की, मतदाताओं की संख्या को जो पहले से था उसको घटाया जाएगा, बूथों की संख्या बढ़ाई जाएगी, वर्चुअल रैली पर ज़्यादा जोर होगा। हाँ, लेकिन ये हमें उम्मीद थी कि शायद हम लोगों को छोटे संख्या में भी नेताओं को रैली करने का इलेक्शन कमीशन शायद परमिशन दे, बट वो नहीं हो पाया। ठीक है, ये बात सत्य है कि न्यू नॉर्मल के हिसाब से जो है जनता को सुरक्षित रखना पहली प्रायोरिटी है इलेक्शन कमीशन की भी और सभी राजनीतिक दल के और नेताओं को भी। तो जो नया नॉर्मल है, परिपाटी नहीं है, परिपाटी थी जाना, बोलना, भाषण देना, भीड़ इकट्ठा होना, भीड़ पर लोगों को कहना, बट वो अब नहीं है। अब है कि परिस्थितियाँ डिफरेंट है, तो उस परिस्थिति के अनुसार से अपने आप को ढालेगी हर एक पॉलिटिकल पार्टी।
रैली एक बड़ा माध्यम हुआ करता था लोगों को अपनी तरफ खींचने के लिए, अपनी बात जनता तक पहुंचाने के लिए। इस चीज़ का नुकसान होगा पार्टी को?
देखिए, ये एक परिपाटी थी, करते थे हम लोग, बट है क्या कि समय के साथ बदलना पड़ता है, परिस्थितियाँ अलग है। हम भीड़ भाड़ इकट्ठा नहीं कर सकते हैं क्योंकि कोरोना के समय में कहाँ स्प्रेड होगा, कैसे होगा। तो जो परिस्थितियाँ आई हैं उस परिस्थितियाँ में ऐसा नहीं है कि आप अपनी बात को रख नहीं सकते हैं। अभी हम लोगों ने सात तारीख को माननीय मुख्यमंत्री का कार्यक्रम कराया, लगभग चालीस लोग लाख से ऊपर लोग जुड़े उसमें। तो इतनी बड़ी रैली तो हम पटना में गांधी मैदान में भी नहीं कराते थे। लेकिन है क्या, अगर अगर हम लोग मेहनत करें तो अपनी बात, नेता की बात को जनता तक पहुंचा सकते हैं, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन आपके जो विपक्षी पार्टी है वो कह रहे हैं कि इस बार मुद्दा बाढ़ होगा, पलायन होगी, बेरोजगारी होगा।
देखिए, <clears throat> लोग पॉलिटिकल पार्टी जो बात ये कह रही है उनको भी मौका मिला था, ऐसा नहीं है कि उनको मौका नहीं दिया गया था, उनको भी प्रदेश की जनता ने मौका दिया। और उस समय क्या परिस्थितियाँ थी, कैसे जातीय उन्माद बढ़े, कैसे धार्मिक उन्माद बढ़े, कैसे प्रदेश में एक सौ अठारह नरसंहार हुए, कैसे इस प्रदेश में राजनीतिक अपराधीकरण किया गया, ये किसी से छुटा हुआ नहीं है। और आपके, आपको जब मौका मिला तो आपने ए, इस प्रदेश को बढ़ाने के लिए आपने क्या किया, ये भी जनता ने। पंद्रह वर्षों में क्या बदलाव हुआ प्रदेश में, कैसे मूलभूत संरचनाओं का विकास किया गया, ये भी लोगों ने देखा है। नीतीश कुमार ने काम जेन्युइनली इस प्रदेश की जनता के लिए, तमाम आवाम के लिए किया नहीं किया, ये भी जनता ने देखा है। जब भारत सरकार में मंत्री रहे तब उन्होंने इस प्रदेश के लिए किया कि नहीं किया, वो भी जनता ने देखा है। तो हम तो सिर्फ अपने काम, काम और काम के ऊपर, और जो राजनीति शुचिता है, ईमानदारी है, वो हमारी पूंजी है।
कार्यशैली नीतीश कुमार की, ये हमारी पूंजी है और हम समझते हैं उसी पूंजी को लेकर जनता के बीच जाएंगे और हमको लगता है फिर जनता मोहर लगाएगी हमें।
एक आखिरी सवाल है, कितनी उम्मीद है, कितना सीट आएगा?
हम लोग 200 पार करेंगे किसी भी परिस्थिति में।
किसी भी परिस्थिति में हम लोग 200 पार करेंगे, यह दावा है JDU का। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, पटना, News24।